Hello students, welcome again in my YouTube channel. तो आज मैं तुम्हें बताने वाली हूँ यहाँ पे जो BSc nursing and post basic BSc nursing courses के लिए एडमिशन के रिगार्डिंग एप्लीकेशन फॉर्म जो रिलीज़ हो चुके हैं तो 2020 से लेकर 21 के लिए। इसके साथ हम डिस्कस करेंगे कि डेट यहाँ पे क्या रहने वाली है एंट्रेंस एग्जामिनेशन की, और उसके साथ साथ सिलेबस के बारे में डिस्कस करेंगे, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में डिस्कस करेंगे, कैसे तुम यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हो, सब कुछ यहाँ पे डिस्कस करने वाली हूँ। कौन कौन एडमिशन ले सकते हैं, एवरीथिंग अबाउट जो जो यहाँ पे होना चाहिए एडमिशन से स्टार्ट होके किसी भी एंट्रेंस एग्जाम के टिल द एंड हम वीडियो में जाने वाले हैं, सब कुछ इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो वीडियो को जो तुम्हें लास्ट तक देखना है तो कंप्लीट डिटेल में तुम्हें मैं बताऊं तो आर्यभट्ट नॉलेज जो यूनिवर्सिटी है, जो अक्कू यूनिवर्सिटी है, अक्कू के नर्सिंग के एडमिशन जो है ए एन आई टी जो है उसके रिगार्डिंग आज हम बात करने वाले हैं। एप्लीकेशन फॉर्म इनके निकल चुके हैं, एप्लीकेशन जिनको भी फॉर्म फिल करने हैं वो यहाँ पे इनवाइट किए गए हैं। एडमिशन जिन जिनको लेना है बीएससी नर्सिंग में, post basic BSc nursing courses में 2020 से लेके 21 में फॉर द यहाँ पे अक्कू में पटना में, ठीक है। और एंट्रेंस एग्जाम की जो डेट रहने वाली है वो तो मैं बता दूँ छः तारीख रहने वाली है। लास्ट डेट भी अभी तुम्हें बताने वाली हूँ, तो छः तारीख यहाँ पे रहने वाली है, मतलब छः दिसंबर को को यहाँ पे तुम्हारा एंट्रेंस एग्जाम होने वाला है। नोटिफिकेशन के बारे में बात करें, कंप्लीट नोटिफिकेशन क्या था, कब है यहाँ पे एंट्रेंस, तो मैं, मैं बताने वाली हूँ अभी। ये जस्ट डाउनलोड हो जाता है। इसके बाद हम लास्ट डेट वगैरह, सिलेबस वगैरह, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सब कुछ यहाँ पे डिस्कस करेंगे। फिल कैसे कर सकते हो वो भी तुम्हें बताऊंगी। आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय पटना, आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय पटना से संबंधित निजी नर्सिंग महाविद्यालय में बीएससी नर्सिंग और पोस्ट बेसिक के लिए यहाँ पे एडमिशन जो है स्टार्ट हो चुके हैं। और जो ये एंट्रेंस एग्ज़ाम की जो डेट है वो छः यहाँ पे दिसंबर निर्धारित की गई है, मतलब छः दिसंबर को एंट्रेंस होगा। तो इसके लिए हम ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि रहने वाली है ट्वेंटी फोर, मतलब कि ट्वेंटी फोर नवंबर यहाँ पे लास्ट डेट यहाँ पे रहने वाली है। ट्वेंटी फोर तक तुम यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। विश्वविद्यालय में आवेदन की अंतिम तिथि जो मतलब आवेदन पहुँचने की अंतिम तिथि रहने वाली है ट्वेंटी सेवन नवंबर। प्रवेश परीक्षा की निर्धारित तिथि जो होगी वो मैंने तुम्हें बता दिया कि छः यहाँ पे दिसंबर को होगा। परीक्षा पर यहाँ पे तुम्हें रिजल्ट मिल जाएगा बारह यहाँ पे दिसंबर को। यहाँ पे काउंसलिंग एवं नामांकन काउंसलिंग के बारे में अगर हम डिस्कस करें तो चौदह से लेके तेईस तक यहाँ पे होने वाले दिसंबर तक ये जो भी इच्छुक छात्र या फिर छात्राएं दोनों यहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं। उपरोक्त कार्यक्रम के अनुसार आवेदन कर सकते हैं। सभी फार्म ऑनलाइन ही यहाँ पे भरे जाने हैं और भरे जाएंगे कौन सी ऑफिशियल वेबसाइट पे वो भी मैं तुम्हें बताऊंगी। लिंक भी तुम्हें प्रोवाइड कराने वाली हूँ जहाँ से तुम डायरेक्ट जाके एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर पाओगे। W W Bihar dot A C dot in से के माध्यम से तुम भर सकोगे। तो S C S T P W D वर्ग के छात्र छात्राओं के लिए परीक्षा शुल्क जो है पाँच सौ रखा गया है एवं सभी वर्ष के जो भी वर्गों के छात्र छात्राओं के लिए पंद्रह सौ रखा गया है। जनरल कैटेगरी के लिए पंद्रह सौ रखा गया है। डिमांड ड्राफ्ट के माध्यम से ही यहाँ पे स्वीकार किए जाएंगे। डिमांड ड्राफ्ट के माध्यम से आपको रजिस्ट्रेशन एंड एग्जामिनेशन फंड के पक्ष में ये तुम्हें बहुत याद रखना है कि जब हम डीडी बनवाते हैं तो यहाँ पे तुम्हें किसके रिगार्डिंग बनवाना है ये तुम्हें ध्यान रखना है। सब्जेक्ट तुम्हें जो वहाँ पे फिल करवाओगे उसमें अगर तुमने गलती की दी, कर दी तो यहाँ पे डीडी एक्सेप्ट नहीं होने वाला है। तो तुम्हें किसके अगेंस्ट बनवाना है, मतलब किसके रेफर में बनवाना है, अक्कू रजिस्ट्रेशन एंड एग्जामिनेशन फंड के पक्ष में पटना में दे होगा। सभी आवेदन विश्वविद्यालय के दिनांक सत्ताईस को यहाँ पे तक यहाँ पे डिमांड ड्राफ्ट फिल दे सकते हैं। आवश्यकता दस्तावेज के साथ स्पीड पोस्ट के माध्यम से पाँच बजे तक तुम्हें खुद जाने की जरूरत नहीं, तुम स्पीड पोस्ट करवा सकते हो। पाँच बजे तक तुम करवा सकते हो ट्वेंटी सेवन नवंबर तक। आवेदन निम्न पते पर भेजे, यहाँ पर पता भी दे रखा है, इस पते पर तुम्हें यहाँ पे डीडी करवाना है। परीक्षा नियंत्रण आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय मीठापुर पटना बिहार। अधिक जानकारी विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर बता दे और बता बता दी जाएगी। तो मैं अभी तुम्हें बता देती हूँ सारी जानकारी क्या है, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैं तुम्हें इस एग्जामिनेशन के बारे में बता देती हूँ, तो डोंट वेरी। तो ये मैंने तुम्हें बता दिया है। तो अभी अगर हम डिटेल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात करें एंड इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस कौन से हैं टेस्ट के बारे में, क्या यहाँ पे रहने वाला है, कंप्लीट अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में तुम्हें बने रहना है। तो जैसे कि यहाँ पे कंप्लीट जो प्रोस्पेक्टस है वो अपना आ चुका है BSc nursing and post basic का। तो कंप्लीट मैं तुम्हें बताने वाली हूँ, एवरीथिंग अंडरस्टूडेबल होगी, ईजिली हम डिस्कस करेंगे। तो बेसिक बीएससी नर्सिंग के बारे में कैंडिडेट जो है पास होना चाहिए फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से एंड इंग्लिश इंडिविजुअली होनी चाहिए and must have obtain forty five percent marks जो होंगे उसका पीसीबी में चाहिए in at a qualifying examination. Candidate are also equivalent from the state open school recognise by the state government और नेशनल गवर्नमेंट एनआईओसी से रिकॉग्नाइज होना चाहिए। इंग्लिश कंपल्सरी है ट्वेल्थ में, ये नहीं कि हिंदी से चलेगा, इंग्लिश कंपल्सरी है। कैंडिडेट शैल बी मेडिकली फिट होना चाहिए, ठीक है। मेडिकली फिट का यहाँ पे क्या मतलब है कि कलर ब्लाइंड कैंडिडेट नहीं होना चाहिए। Candidate should not be consider for admission, colour blind नहीं होनी चाहिए। और तुम्हें स्पेक्स वगैरह वो चलेंगे। To nursing college subject to the condition that the colour corrective contact lens spectacles are worn by candidates, ठीक है। यहाँ पे अगर जिनको भी यहाँ पे मतलब है यहाँ पे ये दिक्कत, तो कल, कलर करेक्टिव मतलब कि कलर ब्लाइंड है तो कलर करेक्टिव जो लेंस और स्पेक्टिकल वॉर्न किए होने चाहिए कैंडिडेट्स के थ्रू। और candidate shall be admitted one year, ठीक है, यानी वन ईयर मतलब कि वन ईयर में ही उसका एडमिशन होना है। मिनिमम एज सेवनटीन रखी गई है। और पोस्ट बेसिक के बारे में बात करें तो जीएनएम क्वालिफाइड होंगे कैंडिडेट्स जो होंगे, सिक्स मंथ्स ऑफ इंटर्नशिप होनी चाहिए। मैक्सिमम एज यहाँ पे not greater than fifty years on the thirty first December. Candidate must be registered under the nurses council के अगेंस्ट एंड जो यहाँ पे भी रजिस्ट्रेशन भी होगा। नोट यहाँ पे तुम यहाँ पे कर सकते हो। अच्छा, application candidates may also apply for the N T with the condition that their result must be announced before the date of admission announced by the university sir will be cancelled automatically without any information.
यहाँ पे बोला गया है कि कोई एप्लीकेशन जो भी फिल करेगा shall be admitted who has not applied for the admission within the notification notification जितने टाइम का है उसमें ही तुम्हें यहाँ पे अप्लाई कर लेना है, वो तो तुम्हें पता ही है। कैंडिडेट जो बिलोंग करते हैं to other than Bihar shall not be given benefits of the reservation policies ये तुम्हें ध्यान रखना है, अगर तुम हरियाणा, पंजाब कहीं और से भर रहे हो इसको तो यहाँ पे उनको रिजर्वेशन पॉलिसीज़ का बेनिफिट्स नहीं मिलने वाला है। अपने दम पर तुम यहाँ पे जा सकते हो बट तुम्हें रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। They will be tested as a candidate of general category तो हमें पता ही है। Let suppose कि अगर तुम एस सी एस टी से किसी से भी बिलोंग करते हो other category than general category तो जब तुम आ, मतलब कि किसी और स्टेट में यहाँ पे एडमिशन लेते हो तो तुम as a general category consider किए जाते हो। तो इनके लिए भी यही पॉलिसीज़ हैं इनके लिए भी यही कंडीशन है। तो offline और online filled by the printed downloaded forms with जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स होंगे shall be submitted only for the registration यहाँ पे स्पीड पोस्ट की। रजिस्ट्रेशन तुम करवा सकते हो, इसके अलावा तुम स्पीड पोस्ट कर सकते हो। Proper medium before the last date of यहाँ पे लास्ट डेट से पहले तुम्हें यहाँ पे करना होगा। इंस्ट्रक्शंस के बा, बारे में बात करें तो offline जो होगा फील्ड विद the तुम्हें कैपिटल लेटर में यहाँ पे फिल करना है सब कुछ एक्सेप्ट सिग्नेचर सिग्नेचर तुम्हारे नॉर्मल होने चाहिए, जैसे तुम साइन करते हो ऐसे। Information is required to fill in the boxes ठीक है? यहाँ पे नोट यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात है क्या क्या है। Your application form will not be consider if it accompanied by appropriate certificate और डॉक्यूमेंट और रिसीव्ड आफ्टर लास्ट डेट अगर लास्ट डेट के बाद सबमिट करवाते हो तो ये नहीं लिया जाएगा। इनकम्प्लीट अगर अप्लीकेशन होगा due to any reason is liable by the rejection तो इनकम्प्लीट तुम्हें नहीं रखना है प्रॉपरली तुम्हें ध्यान से भरना है। ये नहीं कि तुम्हें नहीं आता तो तुम ही भरे जा रहे हो, ऐसा नहीं करना है। किसी बड़े बहन भाई से भरवा लेना, वरना किसी शॉप पे भी तुम भरवा सकते हो। बट ऐसा नहीं करना है कि अगर तुम्हें आता भी नहीं है और तुम यहाँ पे हाफ़ ही यहाँ पे फिल किए जा रहे हो, ऐसा तुम्हें बिल्कुल नहीं करना है। Before posting the offline online printed application please ensure that posting से पहले तुम्हें इंश्योर करना है take a print out of the online application form. तुम्हें प्रिंट आउट यहाँ पे निकलवा लेना है Akku Bihar dot A C dot in से या फिर अक्कू एग्ज़ाम डॉट नेट से यहाँ पे निकलवा सकते हो। You have to read and understood जो भी इंस्ट्रक्शंस होंगे तुम्हें अंडरस्टूड होने चाहिए जो अभी मैं तुम्हें बता रही हूँ। सिर्फ तुम ये वीडियो देख लेते हो तो और कोई एक्स्ट्रा नॉलेज की तुम्हें ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। एप्लीकेशन फॉर्म को कंप्लीट करना है और सबमिट कर देना है ऑनलाइन जो इंस्ट्रक्शंस हैं उनके अकॉर्डिंग ही, मतलब कंप्लीट भरा होना चाहिए वगैरह वगैरह। And you have to enclose the self attested copies of all certificate, सारे सर्टिफिकेट की सेल्फ असिस्टेड कॉपीज होनी चाहिए, डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट है। After verification it is found that the certificate and document submitted by the candidates are fake, his admission shall be cancelled. Fake documents बिल्कुल नहीं करने हैं, बिल्कुल असली वाले तुम्हारे ही डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। Fee deposition will be the यहाँ पे लीगल एक्शन में भी यहाँ पे लीगल एक्शन लिया जा सकता है अगर तुम ऐसा करते हो तो। अटैच एन पेटीएम रिसिप्ट या फिर डीडी तुम कर सकते हो, राइट your name, या फिर अकुल यहाँ पे पेटीएम भी चलने वाला है, पेटीएम रिसिप्ट भी तुम यहाँ पे डाल सकते हो, मोबाइल नंबर वगैरह वहाँ पे तुम मेंशन कर देना है तुम्हें डीडी में।
तो you have indicated your correct S S T D code वगैरह, phone number, mobile, mention your email address और उसके साथ साथ करेक्ट आधार नंबर। तो इंस्ट्रक्शंस क्या है? इंस्ट्रक्शंस यही है कि यहाँ पे तुम्हें आधार नंबर, फ़ोन नंबर वगैरह, मोबाइल, एसटीडी, ये एनडीडी में अपना नाम वगैरह सब कुछ करेक्ट भर देना। इसके साथ साथ एप्लीकेशन फॉर्म में जो भी तुम्हें इन्फॉर्मेशन भरनी है वो यहाँ पे कैपिटल लेटर्स में होनी चाहिए, एक्सेप्ट यहाँ पे तुम्हारे सिग्नेचर। इंपॉर्टेंट कंसिडरेशन क्या है वाइल अप्लाइंग के टाइम पे तुम्हें किन किन बातों का ध्यान यहाँ पे रखना है। अगर तुम खुद अप्लाई कर रहे हो तो तुम्हें हंड्रेड परसेंट ध्यान रखना है, अगर तुम किसी और से अप्लाई करवा रहे हो तो अभी तुम तुम्हें अंधे नहीं बनना है, तो अभी तुम्हें इन बातों का ज़रूर से ध्यान रखना है। जब वो तुम्हें चेक इन के लिए एक बार बोलता है कि प्लीज़ अपने यहाँ पे चेक कर लो, तो तुम्हें इन बातों का ध्यान रखना है। In case of the Original documents are so sent along with the printed online application form. Only attested copies of document should be uh, uh, यहाँ पे attested copies ही तुम्हें लेनी है। However, at the time of admission, following documents will be required in original form along with their attested copy for the verification. याद रखना ओरिजिनल डॉक्यूमेंट चलेंगे, फोटो कॉपीज नहीं चलेंगी। Their attested photos copy भी चल मतलब रखनी है वेरिफिकेशन के लिए, बट ओरिजिनल भी तुम्हें डाल देनी है। Original document will be return to the candidate immediately after verification and comparison. और जब तुम्हारा वेरिफिकेशन और कंपैरिजन हो जाएगा, जब तुम्हें ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स वापस दे दिए जाएंगे। In case of the mark statement is not produce by the candidate, अगर मार्क स्टेटमेंट प्रोड्यूस नहीं की जाए candidate the time of admission, decision of the Aryabhatta जो knowledge university regarding his eligibility admission program shall be final. The candidate selected for the admission must pay the required prescribed fee in a full at the time of admission. सारी फीस तुम्हें टाइम ऑफ एडमिशन के टाइम ही फिल करवानी है, तो वो फीस तुम्हें पहले से ही कलेक्ट कर लेनी है। There is a no provision of the exception of the course fees other charges, मतलब वहाँ पे तुम्हें बहस नहीं करनी कि नहीं मैं तो इतना इतनी फीस नहीं देने वाला हूँ, जितनी वो फीस होगी वहीं उतनी तुम्हें सेम टू सेम देनी पड़ेगी। ऑन रिजर्वेशन साइड जो पेटीएम या फिर draft, the candidate must write his her name. मैंने तुम्हें पहले ही बता दिया, अगर तुम पेटीएम कर पेटीएम कर रहे हो या फिर ये पेटीएम रिसिप्ट भेज रहे हो या फिर डीडी भेज रहे हो, तो तुम्हें अपना नाम यहाँ पे या फिर नॉलेज नंबर या और मोबाइल नंबर, ठीक है, सारी चीज़ यहाँ पे फिल कर देनी है। आफ्टर ड्यू टू एप्लीकेशन जो होगा लास्ट डेट के बाद जो होगा यहाँ पे नहीं तुम्हें भर नहीं सकते हो और वगैरह वगैरह, एंड लास्ट डेट के बाद तुम नहीं भर सकते हो। तो ये इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन थे। एप्लीकेशन फॉर्म सेंड टू, किसको यहाँ पे सेंड करना है, एप्लीकेशन फॉर्म में यहाँ पे duly supported with attested photo copies वगैरह वगैरह ये तुम्हें लगा देना। टू कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन, याद रखो किसको देना, to controller of examination Aryabhatta knowledge university यहाँ पे पटना, यहाँ पे जो यहाँ पे दे रखा कंप्लीट कोड इसी के on before of the last date. इसके साथ साथ तुम्हें यहाँ पे चाहिए अटेस्टेड कॉपीज ऑफ, ये देख लो डॉक्यूमेंट्स देख लो अभी ध्यान से सारे, attested copies of marksheet of qualifying examination, attested copies of यहाँ पे यहाँ पे मेट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट चाहिए for the proof of age कि तुम्हारी कितनी एज होगी, अटेस्टेड कॉपी हो कास्ट सर्टिफिकेट तुम्हें चाहिए। और government for the purpose in the S T S T S T या फिर B C O B C candidates के seeking admission on the reserve quota, तो उनके लिए यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट चाहिए जो S C S T B C और ओ बी सी के लिए है कि वो यहाँ पर रिजर्वेशन के लिए attach two copies of the colour photo copy, यहाँ पे मतलब तुम्हें दो कॉपी चाहिए कलर फोटो कॉपी की जिसमें तुम्हें अपना नाम वगैरह लिख ले लेना है। Please attach the Paytm receipt और डी डी तुम्हें एक्सेप्ट यहाँ पे दे देनी है। रिजर्वेशन के रिगार्डिंग पहले ही बात कर चुके हैं, सिर्फ बिहार वालों को रिजर्वेशन मिलने वाला है, अदर स्टेट को नहीं मिलने वाला। क्राइटेरिया एडमिशन के लिए क्या रहने वाला है, selection of candidate shall be made strictly as the जिस जैसे कि रूल है उनके अकॉर्डिंग यहाँ पे एडमिशन मिलने वाला है। रिजर्वेशन पॉलिसीज जो होगी for education institute and rules will be followed, no candidates can claim the admission as a matter of right के बेसिस पे कोई क्लेम नहीं कर सकता। Selection candidates will be inform after their selection, website के थ्रू बता दिया जाएगा और मैं भी तुम्हें बता दूंगी, उसके लिए अभी से सब्सक्राइब कर लो चैनल को। अकू नर्सिंग यहाँ पे admission test A N I T two thousand twenty के regarding the test without a valid admit card, admit card वगैरह तुम्हें लेके जाना है। तो सिलेक्शन जो होगा वेबसाइट पे आ जाएगा, एडमिट कार्ड वगैरह मैं तुम्हें बता दूंगी, उसके लिए तुम्हें टेंशन नहीं लेना, ना ही ऑफिशियल वेबसाइट पे तुम्हें विजिट करना है, सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लेना है, because notification on करते ही तुम्हें पता चल जाएगा जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ, जब भी रिजल्ट आएगा विद इन वन सेकंड तुम यहाँ पे चेकआउट कर पाओगे। डिस्क्रिप्शन ऑफ यहाँ पे एंट्रेंस एग्जाम के बारे में बात करें फॉर बीएससी नर्सिंग के लिए scheme of written exam, content क्या पे क्या रहने वाला, कितने एमसीक्यूज यहाँ पे आएंगे, तो बायोलॉजी के बॉटनी और जोलॉजी के एमसीक्यूज 25 रहने वाले, फिजिक्स के 25 रहने वाले, यहाँ पे केमिस्ट्री के 25 रहने वाले, aptitude English general knowledge and fundamental के मैथमेटिक्स के 25 रहने वाले, तो टोटल यहाँ पे 100 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर होने वाला है। पोस्ट बेसिक के बारे में बात करें तो फर्स्ट ईयर का 25 मार्क्स का आएगा, सेकंड ईयर का 25 का, थर्ड ईयर का 25 का एंड अदर जो एप्टीट्यूड इंग्लिश वगैरह भी 25 मार्क्स का आएगा, तो ये 100 का हो गया। नेगेटिव मार्किंग जो है नहीं है, यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग नहीं है, no negative marking for wrong answer. The question paper will be English और Hindi only. And admission procedure वगैरह के रिगार्डिंग और यहाँ पे तुम्हें ऑफिशियल वेबसाइट पे जब बताएंगे, यहाँ पे जब नोटिफिकेशन आएगा तो मैं तुम्हें बता दूंगी। लास्ट डेट 24 यहाँ पे नवंबर है और last date to reach the application जो होगा वो 27 है। एंड डेट ऑफ नर्सिंग जो टेस्ट है वो यहाँ पे सिक्स दिसंबर सॉरी या सिक्स दिसंबर रखी गई। रिजल्ट जो पब्लिश होगा वो 12 यहाँ पे दिसंबर को होने वाला है। काउंसलिंग जो होगा 14 से लेके 23 तक होने वाला। तो ये कंप्लीट हमने देख लिया। अभी तुम्हें मैं बताने वाली हूँ कि सिलेबस क्या रहने वाला है, ठीक है। सिलेबस हमने नहीं देखा है तो सिलेबस देखेंगे, then हम यहाँ पे थोड़ा सा और देखेंगे कि कैसे तुम यहाँ पे फिल कर सकते हो। तो सबसे पहले सिलेबस देख लेते हैं कि कंप्लीट यहाँ पे ए एन आई टी का यहाँ पे सिलेबस क्या रहने वाला है।
तुम्हें यहाँ पे एडमिशन लेना है तो तुम्हें सिलेबस के बारे में पक्का ही पता होना चाहिए। एंड मैं सभी को बोलूँगी कि एक बार तुम्हें तो एग्ज़ाम देना ही चाहिए। तो सिलेबस यहाँ पे रहने वाला है। बॉटनी के बारे में बात करूँ तो diversity in living organism and cell structure and function and जो मतलब कि तुम यहाँ पे देख लो कंप्लीट मैं सिलेबस तुम्हें दिखा दे रही हूँ। बाकी अगर तुम इंस्टाग्राम पे कनेक्ट हो जाते हो तो वहाँ तुम्हें कंप्लीट सिलेबस की पीडीएफ भी मैं प्रोवाइड करा दूँगी। तो वहाँ पे अभी से कनेक्ट हो जाओ, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है। तो botany diversity in living organism structural organisation animals and plant cell structure and function plant physiology botany में रहेगा जूलॉजी में ह्यूमन फिजियोलॉजी देन यहाँ पे रहने वाला है रिप्रोडक्शन ये देन यहाँ पे जेनेटिक्स एंड इवोल्यूशन यहाँ पे रहने वाला है। इस, इसके साथ साथ बायोलॉजी एंड ह्यूमन वेलफेयर यहाँ पे biotechnology application ecology and environment यहाँ पे रहने वाला है। एंड क्रैश कोर्स मैंने जैसे कि कराया था तो उस उस टाइम पे मैंने सारे चैप्टर्स कराए थे तो वहाँ के जैसे जाके तुम एसेस कर सकते हैं। क्रैश कोर्स यहाँ पे for B S C nursing entrance exam करके तुम्हें प्लेलिस्ट मिल जाएगा। चैनल पे जाके अभी चेक करो, Diksha phogat वाले पे तुम्हें प्लेलिस्ट मिल जाएगा। फिजिक्स में फ़िज़िकल वर्ल्ड एंड यहाँ पे तो ये कंप्लीट सिलेबस है। तो तुम आ जाना वहाँ पे, मैं तुम्हें कंप्लीट सिलेबस का पीडीएफ यहाँ पे प्रोवाइड करा दूँगी। ऑलमोस्ट तुम्हें कर लेना है कंप्लीट इलेवन ट्वेल्थ का यहाँ पे सिलेबस। बस कुछ टॉपिक्स बचते हैं जो यहाँ पे नहीं इंक्लूडेड हैं, बाकी ऑलमोस्ट सेम यहाँ पे सिलेबस रहने वाला है, तो उसके बारे में पैनिक नहीं होना है। तो यहाँ पे the entrance exam is an related to the candidate who wants to take admission. तो ऑनलाइन यहाँ पे फिल करेंगे आपको रजिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग पेमेंट होगी Patna. Regarding control of examination मैंने बता दिया, जैसे control of examination Aryabhatta knowledge university यहाँ पे मिठापुर पटना, ठीक है, ये तुम्हें भर देना है। Click on the link to online registration, ये लिंक है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए, अगर तुम करते हो तो ये रजिस्ट्रेशन मैं तुम्हें डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में ये लिंक प्रोवाइड कर दे रही हूँ सबसे ऊपर, तो ये यहाँ से जाके तुम ये, मतलब कि रजिस्ट्रेशन कर लेना। अभी मैं तुम्हें बता देती हूँ रजिस्ट्रेशन करना कैसे है। तो रजिस्ट्रेशन जो होगा nursing admission fee to be paid through the Paytm की फॉर्म में या फिर डीडी की फॉर्म में ऑफ the R S पंद्रह सौ और आर एस पाँच सौ for the S C S T and P W D candidates के लिए issue by the any nationalise bank होगा in the favour of the AKU के। पेटीएम के लिए लिंक यहाँ पे है, देन यहाँ पे तुम्हें पेटीएम के लिए लिंक अलग से है, एंड then यहाँ पे जो लिंक है अपना रजिस्ट्रेशन न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए लिंक अलग से, ऑलरेडी रजिस्टर कर रहे हो तो तुम चेक कर सकते हो। तो दोनों लिंक्स मैं प्रोवाइड करा रही हूँ डिस्क्रिप्शन में, अभी तुम यहाँ पे जाके चेक कर सकते हो। और अगर हम तुम offline registration डिटेल्स अगर तुम ऑनलाइन नहीं भरना चाहते तो offline के लिए भी यहाँ पे जो जो है मैं लिंक प्रोवाइड करा दे रही हूँ। तो ये दोनों लिंक्स मैं प्रोवाइड करा दे रही हूँ। वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना है, एंड ऐसी ही लगातार अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। इसकी भी आगे मैं अपडेट्स डालूंगी, एडमिट कार्ड वगैरह, काउंसलिंग वगैरह सब कुछ, जब एंट्रेंस एग्जाम से रिगार्डिंग, प्रिपरेशन से रिगार्डिंग, तो उसके लिए अभी से सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन ऑन कर लो, और मैं सभी यहाँ पे ऑलमोस्ट एंट्रेंस एग्जाम से regarding first second third year four year से रिगार्डिंग यहाँ पे एंड आल्सो मेडिकल अपडेट से रिगार्डिंग वीडियोस लाते रहती हूँ। तो वो लगातार वीडियोस पाने के लिए ज़रूर से सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।